रेलवे में भर्ती के नाम पर सरकार ने बेरोजगारों से वसूले 900 करोड़। प्रियंका ने पूछा, कितनों को रोजगार मिला? केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार बेरोजगारों को भी बख्शती नजर नहीं आ रही है। सरकार खजाने को भरने के लिए उनसे भी वसूली की जा रही है। एक आरटीआई से इस बात का खुलासा हुआ है कि रेलवे बोर्ड ने 2018 में बेरोजगारों से भर्ती फीस के नाम पर 900 करोड़ रुपए वसूले। दरअसल भोपाल के आरटीआई कार्यकर्ता डॉक्टर प्रकाश अग्रवाल ने रेलवे बोर्ड से फरवरी 2018 में निकाली गई भर्ती में आवेदकों से ली जाने वाली फीस की जानकारी मांगी थी, जिसके जवाब में पता चला कि करीब सवा लाख पदों की भर्ती के लिए करीब दो करोड़ सैंतीस लाख आवेदकों ने अप्लाई किया। इन आवेदकों से रेलवे बोर्ड ने एग्जाम फीस के नाम पर करीब 900 करोड़ रुपए वसूले। आरटीआई से इस बात का खुलासा भी हुआ कि रेलवे ने 2018 में बेरोजगारों से जितने पैसे वसूले वो 2013-14 के मुकाबले 10 गुना ज़्यादा थे। 2013-14 में बेरोजगारों से एग्जाम के नाम पर वसूले जाने वाली फीस केवल 9 करोड़ रुपए थी, जो कि 2018 तक तकरीबन 10 गुना बढ़कर 900 करोड़ रुपए हो गई। 2013-2014 में परीक्षा के नाम पर बेरोजगारों से ली जाने वाली फीस महज साठ रुपए थी, जो 2016 में 500 रुपए कर दी गई। रेलवे बोर्ड ने परीक्षा फीस में दो तरह के प्रावधान रखे थे, जनरल और रिजर्व्ड कैटेगरी। जनरल वालों को पाँच सौ रुपये देने थे, जिससे परीक्षा में उपस्थित होने वालों को चार सौ रुपये वापस हो जाते। आरक्षित श्रेणी वाले छात्र को दो सौ पचास रुपये और परीक्षा में उपस्थित होने पर ये पूरे पैसे उनके खाते में रेलवे ने भेजने की शर्त रखी और जो परीक्षा में उपस्थित नहीं होंगे उनके पूरे पैसे रेलवे की तिजोरी में चले जाएंगे। बता दें कि 2015 तक आरक्षित श्रेणी वाले छात्र से फीस नहीं ली जाती थी। इस मामले को लेकर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने बीजेपी पर जोरदार हमला बोलते हुए कई सवाल खड़े किए। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, रेलवे भर्ती बोर्ड की फीस 2013 तक साठ रुपए थी। भाजपा सरकार ने बढ़ाकर उसे 2016 में पाँच सौ रुपये कर दिया। बेरोजगारों से भर्ती के नाम पर रेलवे भर्ती बोर्ड 900 करोड़ रुपए वसूल चुका है, लेकिन रोजगार कितना मिला? युवाओं से जो हर साल दो करोड़ रोजगार का वादा किया गया था, वो कितना पूरा हुआ?